नमस्कार स्वागत है आपका दोस्तो मेरे चैनल पर दोस्तो आज हम पढ़ेंगे हिमाय। हिमाय। जो था वो बाबर का पुत्र था और बाबर के चार पुत्र थे ठीक है और दोस्तो चार पुत्र थे तो अब हम देखते हैं कि हिमाय। के, जो question बनते हैं हमारे exam में, या जो बने है, repeated question वो कौन से, दोस्तों हमायू का जो इसमें सासन काल time period दिखाया है, वो 1530 से 1556 दिखाया है, तो एक question तो यहीं से बनता है आपका, दूसरा बनता है हमायू का पूरा नाम क्या था दोस्तों हुमायू का पूरा नाम था नाशुदीन मुहम्मद हुमायू क्या था दोस्तों नाशुदीन मुहम्मद हुमायू दोस्तों जो इनके भाई थे कामरान ठीक है कामरान को इन्होंने काबुल और कंधार और पंजाब दिया था क्या दिया था काबूल कंधार और पंजाब दिया था असकरी को इन्होंने संबल का छेतर दिया था असकरी इनके भाई थे और जो हिंदाल इनका एक अन्या भाई था उसको मेवाद का छेतर दिया ठीक है तो हिंदाल को मेवाद का छेतर दिया असकरी को संबल का और कामरान को काबुल का अंधार और पंजाब का छेतर दिया सासन करने के लिए ठीक है अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तो अगला पॉइंट है दोस्तो हमारे पास कि हुमायू का पहला अभियान किस पर हुआ था हिमायू का पहला भियान किसके खिलाफ हुआ दोस्तो कालिंजर पर हुआ था इसका पहला भियान ठीक है कालिंजर का भियान हिमायू का पहला भियान था ठीक है जिसका सासक क्या था परताप रुद्र देव था ठीक है दोस्तो तो कालिंजर के युद के समय वहां का सासक कौन था परताप रूद्रदेव था ठीक है लेकिन उसके बाद भी हुमायू जो थे इसके साथ यूद करते हूं और इसका किला जीतने में असफल लेते हैं ठीक है अगला देखते हैं जो दोस्तों यहां से पश्र बनता है कि हुमायू ने 1533 में दीन पनाहन अगर की इस्थापना की दोस्तों दीन पनाहन अगर की इस्थापना किस ने की थी हुमायू ने कब की 1533 में तो अच्चे से ध्यान रखिएगा अगला देखते हैं दोस्तों पॉइंट चितोड की महारानी करनावती ने कौन थी चितोड की महारानी करनावती ने हुमायू के लिए राखी भेजी थी तो कॉस्चन ये बनता है कि हुमायू के लिए किस ने राखी भेजी थी या चितोड की महारानी करनावती ने राखी किसे भेजी थी दोस्तों हुमायू को ठीक है अगला है दोस्तो हुमायू वा सेरखां के बीच जो युद का कारण था वो क्या था हुमायू वा सेरखां के बीच जो युद का कारण था वो क्या था दोस्तो वो था बंगाल important question है ठीक है अगला है दोस्तो चोंसा का युद कब हुआ चोसा कायुद आपका 1549 में हुआ था किसके बीच हुआ हुमायू वह सेरखा के बीच ठीक है तो इसका जो चोसा कायुद का कारण था वो बंगाल था ठीक है और ये चोसा कायुद कब होता है 1549 में ठीक है किसके मद्दिय होता है हिमायू और सेरखा के इसमें सेर खाँ जी जाता है ठीक है और सेर साहा की उपाधी लेकर क्या करता है गद्धी पर बैठता है किसकी उपाधी लेकर सेर साहा की उपाधी लेकर गद्धी पर बैठता है दोस्तो अब मैं आपको बता दू कि जो हिमायू था ठीक है इसका सबसे पहला बियान मैंने आपको बताया का बियान था परताप रूदरदेव के खिलाफ ठीक है उसके बाद इसने दीन पनाहन अगर की स्थापना की उसके बाद इसको राखी भीज़ती है चित्तोड की महारा नहीं करना वती ठीक है उसके बाद जो यूद होता है चोसा का यूद इनका निर्नायक यूद रहा है जिसमें ये क्या थे हार गए थे किससे सेर खां से ठीक है कब हुआ चोसा का यूद 1549 में और सेर खां ने अपने आपको सेर साह की उपा दी ठीक है अगला पुइंट दे 40 में इसमें हुमायू वह सेर साह के बीच यूद हुआ जिसके कारण सेर साह का दिल्ली वह आगरा पर अधिकार हो गया बहुत बढ़िया प्रशन देगा दोस्तों आपको मैं बता दूद चोसा के यूद में हिमायू हारता जरूर है पर क्या है न दिल्ली और आगरा की गद राम का यूद था ठीक है दोस्तों अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों जो हिमायू था ठीक है हिमायू संबंदित एक पॉइंट आता है हिमायू अपने निर्वासन काल में यानि कि जिस समय गद्दी पर कौन बैठ गया सेर साहा बैठ गया तो यह निर्वासन काल में दरबदर बठग रहा था, तो इसने निरवासन काल में अपने समय कहां बीताया, अमरकोट के राजा वीरसाल के यहां, इसने अपने समय बताया, और उसका विवाहा यहां पर हमीदा बानो से हुआ, किस से हुआ दोस्तों, हमीदा बानो बेगम से हुआ, अगला देखते हैं दोस्तो, मच्छी वार कायूद, बहुत बढ़िया प्रशन है, कि मच्छी वार कायूद कब हुआ दोस्तो, ये 1515 में हुआ, सतलर नदी के तठपर हुआ, और किसके बीच हुआ था दोस्तो, हुमायू और अफगानों के बीच, मच्छी वार कायूद किसके के बीच युद हुआ तो बेरम खाम के बीच युद हुआ सरहिंद का युद्ध ठीक है जिसमें पुन्हा डिली का मुगल मुगल्ट्व के ल डिली पर मुगलोगा कब ज हो गया ठीक है भीowana क्या रहा ठीक है और बेरम खा गरता है दोसतों सिकंदर को या कiegen weapons का सासक होता है सिकंदर सूर इसको हराता है पंदरासो पचपन में ठीक है quan हिंद के युद में और क्या होता है दिल्ली और आगरा पर फिर से किसका सासन हो जाता है दोस्तों मुगलवंस का ठीक है दोस्तों अगला पॉइंट देखते हैं कि जो हुमायू था हुमायू जोत्सी फिर साथों करता था था और सब्सक्षा के साथों दिन अलग रंग के कपड़े पहनता था ठीक यानि कि क्या करता जो स्थी पर विस्वास करता करता te हिमाएउ ने दिल्ली में मीना बजार के शुरुआत कि धिक है दोस्तो डिल्ली के अंदर मीना बजार चैसंद की हिमायू ने अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तो जो महतवपुन पॉइंट है कि 1556 पनी में हिमायू की मित्व लेहा होती है और कहा होती है मुगल सासक की मित्यू सीडियों से गिर कर हुई थी, ठीक है, तो दोस्तो Construction आता है, गुल बदन ऊज़न भेगम, दोस्तो गुल बदन बेगम जो थी वो हुमायू की बहन थी और इसने हुमायू नामा लिखा था तो आपसे पूछा जाता है कि हुमायू नामा की रचना किसने की दोस्तो गुल बदन बेगम ने की important question है ठीक है दोस्तो इसके बाद हम देखेंगे सूर वंस के बारे में क्योंकि अब हम सेर साहा के बारे में पढ़ेंगे उसके बाद फिर मुगल वंस के बारे में पढ़ें क्योंकि ठीक है तो दोस्तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको आप notes बनाईएगा ठीक है और इसमें वो सारे फैक्ट डाले हैं जो आप तक हमायू से संबंदित परशने आपे बने हैं अगर आपको किसी भी और्ल एक्जाम के कोश्चन उठा के देख लीजिए और इसमें कोई संका है तो हमें कमेंट में कीजिए आपको सारे कोश्चन यहीं मिलेंगे